महादेवी पारवती जी स्वामी राम जी सीता को देख करके और सीता जी राम को देख करके दोनों के हिरदाई में एक दूसरे के प्रती प्रेम भावना जागुती है महादेवी जी स्वामी जिसका वरणन नहीं किया जा सकता है सीता जी अपने सक्षियों के साथ राम की ओर देखते हुए राज महल में चली जाती है और राम सीता की ओर देखते हुए लक्षमड के साथ अपने गुरू के आस्रम में चले जाते हैं महा देवी फिर क्या होता है स्वामी अपने गुरू के साथ राम लक्ष्मर्ट सीता स्वयंबर देखने के लिए रंग मंच में पहुच जाते हैं सीता स्वयंबर देखने के लिए देश देशंतर के राजा महराजा रंग मंच में आते हैं तब राजा जनक जी सभी को आदर पुर्वक बैठाते हैं रंग मंच में सीता जी की सुन्दरता को देखकर नर और नारी मोहित हो जाते हैं और देवगान आकाश में हरसित होकर नगाडा बजा रहे हैं और पुस वर्षा रहे हैं और सीता जी के हाथों में जैमाला सोभायमान दिख रहे हैं महादेवी कहने पजाई कहा हूँ पनमोरा चले भाट ही अहर सुन थोरा त्रिभुवन जय समेत बैदे ही बिन ही विचार बराई हठीते ही महादेवी पार्वती जी स्वामी तब राजा जनक ने अपने बंदी जनों को कहा की रंग मंच में जाकर सभी को मेरा प्राण सुनादू तब बंदी जन उनके प्रणों को सुनाते हुए की जो सिवजी के धनुस को तोड़ेगा उसी के गले में सीता जी जैमाला डालेगी रावाड बानासुर रंग मंच में उपस्तित रहे महादेवी जी स्वामी और एक एक करके सभी राजा धनुस को उठाने का प्रयास किये लेकिन धनुस नहीं उठा महादेवी जी स्वामी तब एक साथ दस हजार राजा धनुस को उठाने लगे तो पर भी धनुस कुन अभिमानी राजाओं द्वारा धनुस एक तिल भी नहीं उठा महादेवी जी स्वामी तोडने की बात दूर रहे तब राजा जनक जी सभा बीच में बोलने लगते हैं महादेवी सभा बीच उठ जनक जी बोले आखिमा भर गे नीरीगा सीता बेटी कुवारी रहे नई है कोनो बीरगा सीता बेटी कुवारी रहे नई है कोनो बीरगा यदि मैं जानता कि इस पित्वे में कोई वीर नहीं है तो मैं ऐसा प्रण कभी न क्या होता कभी न क्या होता मुझे ऐसा लग रहा है कि ब्रह्मा जी ने उत्री सीता जी का विवा दिखा ही नहीं है सीता बेटी कुमारी रहिए नहीं है कौन बीरगा सीता बेटी कुमारी रहिगे नई है कौन भी रगा जानक बचन कुनिसा बना रनारी रामा भाजोसिया रामा देखी जानकी भैदुकारी रामा भाजोसिया रामा रगवन सीन महुझा कुई हुई रामा भाजोसिया रामा तिह समाज अच कहा इनकोई रामा बजो तिया रामा सीता बेटी कुवारी रहे नहीं है कौनो बीरगा झाले रामा बामा ब्राम झां के खाया मतंसब रामा